नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo Reno twelve five G versus Motorola Edge fifty Pro five G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही छह दशमलव तीन पाँच इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Reno twelve में दो दशमलव नौ दो इंच जबकि Edge fifty Pro five G में दो दशमलव आठ पाँच इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Reno twelve से कम है। बात करें थिकनेस की तो Reno twelve में शून्य दशमलव तीन इंच जबकि Edge fifty Pro five G में शून्य दशमलव तीन दो इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि Reno twelve से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Reno twelve में एक सौ सतहत्तर ग्राम्स जबकि Edge fifty Pro five G में एक सौ छियासी ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Reno twelve से ज़्यादा है। चलिए अब हम Display की तुलना करते हैं।
Any ideas?
डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Reno twelve में फ्लेक्सिबल एमोलेड जबकि Edge fifty Pro five G में P O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही ट्वेंटी रेशियो नौ मिलता है। बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फ़ोन में सेम ही छह पॉइंट सात इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Reno twelve में एक हज़ार अस्सी एक्स दो चार एक दो P X F H D plus और Edge fifty Pro five G में बारह सौ बीस एक्स दो सात एक दो P X F H D plus मिलता है। Screen to body ratio Reno twelve में नब्बे दशमलव छह दो प्रतिशत जबकि Edge fifty Pro five G में बानवे दशमलव आठ पाँच प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Reno twelve में तीन सौ चौरानवे पिक्सेल प्रति इंच जबकि Edge fifty Pro five G में चार सौ चौवालीस पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Reno twelve में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Edge fifty Pro five G की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Reno twelve में बारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Edge fifty Pro five G की बात करें तो उसमें पंद्रह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Reno twelve में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Edge fifty Pro five G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U और रैम की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि Speed के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
Any ideas?
जी पी यू की बात करें तो Reno twelve में Mali G six hundred fifteen M C two जबकि Edge fifty Pro five G में Adreno seven hundred twenty मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Reno twelve में MediaTek Dimensity seven thousand three hundred Energy और Edge fifty Pro five G में Qualcomm Snapdragon seven Gen three मिलता है। बात करें रैम की तो Reno twelve में बारह गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Edge fifty Pro five G में टू ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आठ गीगाबाइट बारह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Reno twelve में अप टू वन टेराबाइट जबकि Edge fifty Pro five G में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we fourteen देखने को मिलती है। बैटरी Reno twelve में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि Edge fifty Pro five G में चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Reno twelve में तीन कलर्स जबकि Edge fifty Pro five G में चार कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Reno twelve में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि बारह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ इकतीस हज़ार छह सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Edge fifty Pro five G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि आठ गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, बारह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OPPO Reno twelve five G में तीन फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है।
Any ideas?
जबकि बात करते हैं Motorola Edge fifty Pro five G की तो उसमें आठ फ़ायदे और चार नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है।
दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Motorola Edge fifty Fusion five G है, दूसरा Xiaomi fourteen Civi five G है, तीसरा Realme G T six five G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo V forty five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।